अफगानिस्तान की क्रिकिट टीम के सितारे इस समय बुलंदी की नई इबादत लिख रहे हैं मैच दर मैच बल्ले बाजी, गिल्द बाजी और फिल्डिंग में निखार लाने के बाद अफगानिस्तान की टीम लगातार 11 टी-20 मैचों में जीत दर्श कर चुकी है हाल ही में ग्रेटर नोडा स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स मैदान पर खेले गए माच में अफगानिस्तान के विकिट कीपर बल्ले बाज मोहमद शेजाद ने थमाकेदार 72 रनों की पारी की बदौलत आइलेंड पर 28 रनों से जीत दर्श की और अपनी लगातार 10 जीत का कारवा 11 जीत पर पहुँचाया विकिट कीपर बल्ले बाज मोहमद शेजाद के शांदार अर्द शत्किये पारी की बदौलत अफगानी टीम ने 234 रनों का स्कोर खड़ा किया आइलेंड 20 ओवर में 205 रन ही बना पाई अफगानी बल्ले बाज शेहजाद ने अपनी इस पारी के बाद एक बहुत बड़ा शिखर अपने नाम कर लिया है दरिसल शेहजाद विश्व में सबसे बहतरीन बल्ले बाजू में से एक भारतिय कप्तान विराट कोहली से आगे निकल गए है वो विराट को पचाड कर टीटुएंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्ले बाजू की लिष्ट में चोथे पाइदान पर आगए पाचवे पाइदान पर मौजूद विराट ने अपने 48 टीटुएंटी इंटरनाशनल मुकाबलों में 1709 रन बनाए हैं कोहली का स्ट्राइक रेड एक सो 34 पॉइंट से 70 है लेकिन अभी कोहली के पास वापस अपनी पोजिशन पाने और उसके आगे निकलने का पूरा मौका है क्योंकि भार्दी कप्तान कोहली ने शहजाद से 10 टीटुएंटी मुकाबले कम खेले हैं